सबसे खराब स्थिती दुश्मनों के बीच नहीं, तथा कथित प्रियजनों के बीच होती है प्यार का मतलब है कि आप एक दूसरे जीवन को पोशित करना चाहते हैं, कोई राय बनाए बिना ये पोशन का रिष्टा होना चाहिए न की राय थोपने का ये आपके प्रियजन नहीं है, ये आपके एक्स्ट्रा हाथ पैर हैं आप दो पैरों पर खड़े नहीं हो सकते, तो आपको चार की जरूरत है या आठ या बारा नजाने कितने ये एक्स्ट्रा हाथ पैर हैं और जब ये हाथ पैर ठीक तालमेल में नहीं होते तो वो उलट जाते हैं चार या पांच दिमाग घर में चार या पांच पावर सेंटर हैं और उनके अच्छे ताल मेल में होने के लिए कुछ चीजें करने की जरूरत है इसे करने का एक तरीका है इसे बड़े पैमाने पर जुड़ाव के साथ करना भावना के स्तर पर नहीं भावनात्मक जुड़ाव बस निर्भरता लाता है भावना आनंद उठाने वाली चीज है ये जीवन का रस है भावनाओं से काम करने की कोशिश मत कीजिए आपको उनसे काम नहीं कराना चाहिए आप अपने विचारों से काम कर सकते हैं, आप अपने शरीर से काम कर सकते हैं, अपनी भावनाओं से काम करने की कोशिश न करें। भावना काम करने के लिए नहीं है। भावना बस आपके जीवन को मधुर बनाने के लिए है। आपके विचार और आपके शरीर को काम करना चाहिए। भावनाएं बस मौजूद हैं। ये एक फूल की तरह है जिसे आप अपने बालों में लगाते हैं। अब कोई नहीं लगाता। ठीक है। आप इन फूलों से काम नहीं करातें। माइक्रोफोन काम करता है, कुछ और काम करता है। फूलों को काम करने की ज़रूरत नहीं है। वे बस मौजूद हैं। भावना ऐसी ही है, वो बस मौजूद है। सुखद और शांदार, अगर आप उससे काम कराना चाहते हैं, अगर आप अपनी भावनाओं से अपने आसपास से थोड़ा जीवन निचोड़ने की कोशिश करते हैं, तो उसे बदसूरत होना ही है। तो अगर आपके पास एक काम करने वाला दिमाग नहीं हैं, अगर आप सोचने के काबिल नहीं हैं, तब काम कराने के लिए अपनी भावनाओं का इस्तमाल करते हैं। और ये कभी कभार काम भी कर सकती है, यही पूरी समस्या है। ये शुरू में काम करती है और फिर आप उसे और आगे ले जाने की कोشश करते हैं। और फिर आपका जीवन इतना खराब हो जाता है, इतना ज्यादा खराब हो जाता है, उन लोगों के बीच जिन्हें एक दूसरे का ध्यान रखना होता है, सबसे खराब स्थिती दुश्मनों के बीच नहीं, बल्कि तथा कथित प्रिय जनू के बीच होती है. आप सहमत है या नहीं? क्या मैं आप पर बहुत कठोर हो रहा हूँ? हाँ या ना? तो लोगों की अपनी राय होती है, अगर आप किसी से प्यार करते हैं, तो आपकी कोई राय नहीं होनी चाहिए, प्यार का मतलब यही है, प्यार का मतलब है कि आप एक दूसरे जीवन को पोश कर रहे हैं, एक राय एक तरीका है किसी व्यक्ति को एक जन्जीर में जकरने का, प्यार का मतलब है किसी व्यक्ति को एक नई संभावना में विक्सित करना, ये दोनों चीजें एक साथ नहीं हो सकती, किसी भी तरह से ये साथ नहीं हो सकती, आप कभी कभार कुछ फैसले करते उसे बहतर ढंग से पोशित करने के लिए, आप घर में बच्चों को पाल रहे हैं, आपको कुछ फैसले करने पड़ते हैं जहां बच्चे अभी हैं, उसे अगली संभावना तक विक्सित करने के लिए, उस पर राय कायम करने के लिए नहीं, जैसे ही आप एक राय बनाते हैं, आपको उस जीवन को एक नई संभावना में विक्सित करने में कोई दिल्चस्पी नहीं रह जाती, आप बस अपनी राय की एक खोल में उसे जकर देना चाहते हैं और आप निराश हो जाएंगे अगर वो आपकी राय पर न चले, नहीं, ये इस तरह काम नहीं करता, अगर आ ये कैसे काम करेगा, संयोग से स्थिती के नएपन के कारण, क्योंकि ये हनीमून टाइम है, ये कुछ समय के लिए काम कर सकता है, लेकिन उसके बाद ये काम नहीं करेगा, तो अगर वाकई ये एक प्यार का रिष्टा है, तो कोई राय नहीं होनी चाहिए, केवल पोशन होन चाहिए.